गुड इवनिंग। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के सभी कैंडिडेट का सक्सेस ग्रुप में बहुत बहुत स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट, OFFICIAL UPDATE और गुड न्यूज़ ये है कि 3rd Counselling की डेट डिक्लेयर कर दी गई है शासन के द्वारा। अगर आपने मेरा पिछला वीडियो देखा होगा तो आपको याद होगा मैंने कहा था कि 3rd Counselling होगी, फोर्थ होगी, फिफ्थ होगी, सिक्स होगी। ये काउंसलिंग तब तक चलती रहेगी जब तक सभी कैटेगरी की जितनी भी वैकेंसीज हैं, जितनी भी सीटें हैं, वो फिलअप ना हो जाएं। आप लोग में से कुछ कैंडिडेट इस बात को लेकर के शंका कर रहे थे कि 3rd Counselling होगी या नहीं होगी, लेकिन देखिए 3rd Counselling की डेट आ गई। चलिए बिना किसी देरी के मैं आपको डेट्स दिखाता हूं और अब आप फटाफट आप जो है इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने साथियों को शेयर कर दीजिए ताकि सभी को जानकारी हो जाए। चलिए देखते हैं डेट्स। देखिए ये लेटर आज ही जारी हुआ है, 4 दिसंबर 2020। रेणुका कुमार, अपर मुख्य सचिव उत्तर प्रदेश शासन, और इन्होंने ये भेजा है समस्त जिलाधिकारी, महानिदेशक उस स्कूल शिक्षा उत्तर प्रदेश लखनऊ, निदेशक बेसिक शिक्षा उत्तर प्रदेश लखनऊ और सभी बीएसए को उत्तर प्रदेश। पूरा लेटर मैं आपको नहीं दिखा रहा हूँ, समय ज़्यादा लगेगा। और जो बातें ऑथेंटिक हैं, जो आपके लिए ज़रूरी हैं, उतना ही पार्ट मैं दिखा रहा हूँ। बेसिक शिक्षा अनुभाग 5 लखनऊ, दिनांक 4 दिसंबर 2020। विषय है परिषदीय प्राथमिक विद्यालयों में 69,000 रिक्त पदों के सापेक्ष अभ्यर्थियों के चयन और नियुक्ति प्रक्रिया में अभिलेखों में विसंगति के संबंध में स्पष्टीकरण। अब इसका तो ये उसी लेटर का अगला पार्ट है। परिषदीय प्राथमिक विद्यालयों में 69,000 रिक्त पदों के सापेक्ष अभ्यर्थियों के चयन नियुक्ति के संबंध में महोदय उपरोक्त विषय शासन के पत्र संख्या दिनांक 4/12 का संदर्भ ग्रहण करें, जिसके द्वारा परिषदीय प्राथमिक विद्यालयों में 69,000 रिक्त पदों को भरे जाने हेतु परिलक्षित विसंगतियों के संबंध में अग्रेतर कार्रवाई हेतु दिशा निर्देश उपलब्ध कराए गए हैं। उक्त के क्रम में मुझे ये कहने का निर्देश हुआ है कि जिन अभ्यर्थियों की 69,000 पदों के सापेक्ष प्रथम एवं द्वितीय चरण की काउंसलिंग में किसी अभिलेखीय विसंगति के कारण काउंसलिंग नहीं हो पाई थी, यानी जो कैंडिडेट फर्स्ट काउंसलिंग और सेकंड काउंसलिंग में रह गए थे, डॉक्यूमेंट्स में किसी कमी की वजह से या किसी और वजह से, उनको उपरोक्त संदर्भित पत्र में दिए गए निर्देशानुसार कार्यवाही करते हुए दिनांक 9, 10, 11 दिसंबर को पुनः काउंसलिंग का अवसर प्रदान किया जाता है। यानी थर्ड काउंसलिंग की डेट जो है वो 9, 10 और 11 दिसंबर 2020 है। तो ये थी latest official update. Third counselling 9, 10 और 11 दिसंबर को होनी है, 100 परसेंट होनी है। इसके बाद फोर्थ भी होगी, फिफ्थ भी होगी। आप मेरे साथ जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और देखिए ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट्स, नई नई जानकारियाँ मैं आपको लगातार देता रहूँगा। और इस वीडियो को प्लीज़ अपने सभी साथियों को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। जो लोग रह गए हैं उनके मन में बहुत बड़ी पीड़ा है, तो उन्हें जानकारी मिल जाएगी तो उन्हें एक सेटिस्फेक्शन मिलेगा। तो प्लीज़ इसे शेयर कर दीजिएगा। Okay, thank you.